जी अस्सलाम वालेकुम। CAF 06 आज के लेक्चर का आगाज़ करते हैं। आज के लेक्चर में हम सीखेंगे लास्ट एडजस्टमेंट, टेक्निकल एडजस्टमेंट। बाकी छोटी मोटी कैलकुलेशन ज़ाहिर है हर क्वेश्चन में आती रहेंगी, लेकिन लास्ट और एक मेजर एडजस्टमेंट क्वेश्चन में है टैक्स के क्वेश्चन के अंदर अगर टैक्स रेट गिवन है तो उसका हमारे क्वेश्चन के ऊपर क्या इम्पैक्ट होगा। तो आपको सिंपल रूल मैंने ये बताया था शायद किसी लेक्चर में कि हमारा क्वेश्चन यूँ समझिए, हमारा क्वेश्चन, अ, डबल हो गया। डबल लेंथ वाइज नहीं या कंसेप्ट वाइज नहीं, डबल इस पॉइंट ऑफ व्यू से कि अब हमें एक नहीं दो सेक्शन बनाने पड़ेंगे अपने सोल्यूशन के। लेकिन टैक्स की तरफ जाने से पहले, टैक्स की डिस्कशन करने से पहले, इससे पहले इन्वेस्टमेंट अप्रेजल के किसी कंसेप्ट में कोई इशू हो, क्वेश्चन पूछना चाहते हो पूछ लीजिए। ख़ास तौर पे जो लर्निंग ऑब्जेक्टिव 3 है ना, वो आपके लिए सबसे अहम है। लर्निंग ऑब्जेक्टिव 3 में जो उसने डिफरेंट एडजस्टमेंट्स डिस्कस की हैं और उनका करेक्ट ट्रीटमेंट क्या होगा फाइनेंस में, करेक्ट अकाउंटिंग ट्रीटमेंट नहीं, करेक्ट फाइनेंस ट्रीटमेंट क्या होगा, वो आपने पढ़ लिया, समझ लिया, वो आपके लिए सबसे अहम चीज़ होगी। कोई क्वेश्चन नहीं है तो स्टार्ट करें। चले, आज हम सीख क्या रहे हैं कि अगर इन्वेस्टमेंट अप्रेजल के क्वेश्चन में उसने टैक्स रेट दिया हो तो हमारे क्वेश्चन पे क्या फ़र्क पड़ेगा, हमने उसे कैसे हैंडल करना है। क्या सीख रहे हैं क्वेश्चन के अंदर? टैक्स रेट गिवन हो, क्वेश्चन पे क्या फ़र्क पड़ेगा, हमने उसे कैसे हैंडल करना है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। पहले पढ़ना कह रहा है, पहले requirement, using net present value NPV technique evaluate whether project should be accepted. कह रहा है एनवी नेट प्रेजेंट वैल्यू से मुझे बताओ प्रोजेक्ट एक्सेप्ट करना चाहिए कि नहीं। बताइए किस लफ्ज़ से पता चला इन्वेस्टमेंट अप्रेजल का क्वेश्चन है? नेट प्रेजेंट वैल्यू से पता चल गया। नेट, अच्छा, प्रोजेक्ट शुड बी एक्सेप्टेड से भी पता चल जाता है 90%, क्योंकि whether project should be accepted ये कॉस्ट ऑफ कैपिटल के एक क्वेश्चन में भी यूज कर लेता है कि बताइए एक प्रोजेक्ट है उसकी वजह से हमारी कॉस्ट ये चेंज हो जाएगी, तो बताइए ये प्रोजेक्ट स्टार्ट करना चाहिए। याद है वो 1 फॉर 3 राइट इशू शेयर करें, इशू करेंगे तो ये project new investment should be undertaking और नॉट। तो हमने उसके क्या कैलकुलेशन की थी, हमने मार्क पहले कॉस्ट ऑफ कैपिटल कैलकुलेट किया, कॉस्ट ऑफ कैपिटल से शेयर की प्राइस चेंज हुई थी, शेयर की प्राइस से टोटल मार्केट वैल्यू कैलकुलेट की, फिर प्रोजेक्ट के बाद मार्केट वैल्यू कैलकुलेट की, फिर डिसाइड किया वो याद है कैलकुलेशन थी जिसमें new fresh issue of share को लेस करके हम कहते थे प्रॉफिटेबल होगा। उस एक सवाल में भी यही रिक्वायरमेंट होते थे वेदर प्रोजेक्ट। इसीलिए मैंने 90% का वर्ड यूज किया कि whether project should be accepted. इससे हमें 90% कंफर्म हो जाता है कि इन्वेस्टमेंट अप्रेजल का क्वेश्चन है, लेकिन 10% चांस है कि ये कॉस्ट ऑफ कैपिटल का क्वेश्चन हो, जिसमें कॉस्ट, कॉस्ट से फिर मार्केट वैल्यू बिफोर प्रोजेक्ट और फिर मार्केट वैल्यू आफ्टर प्रोजेक्ट। भाई याद है कि नहीं? सच सच बताना है, याद आया कि नहीं आया? नहीं याद आया, आ गया यार। चलिए, तो मैं 100% मुझे कैसे यकीन हुआ कि ये कैपिटल इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट होएगा? Using net present value NPV technique से। बहरहाल दोनों को सपोर्ट कर लें तो फिर तो कंफर्म हो ही गया। आगे चलते हैं। Company is considering an investment in a non current asset costing rupees 80,000। Correct treatment बताइए क्या होगा 80,000 का? मेरे भाई बताएंगे, मेरे भाई बताएंगे। ए भाई 80,000 का करेक्ट फाइनेंस ट्रीटमेंट बता दीजिए। हाँ, ये हमारी इनिशियल इन्वेस्टमेंट है, 80,000 आएगी ईयर नॉट में आउटफ्लो के तौर पे और उसकी रेजिडुअल वैल्यू आएगी लास्ट ईयर में इनफ्लो के तौर पे। रेजिडुअल वैल्यू कैसे कैलकुलेट होगी? या तो क्वेश्चन में उसने गिवन की होगी या उसने डेप्रिसिएशन रेट दिया होगा जिससे हम कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर गिवन है तो फिर हमें कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं है। अगर रेजिडुअल वैल्यू गिवन है ना, खबरदार, फिर रेजिडुअल वैल्यू कैलकुलेट नहीं करनी। कैलकुलेट करने का मतलब ये होगा आप उसे कह रहे हैं तेरी रेजिडुअल वैल्यू गलत है, मैं सही कैलकुलेट करने लगा हूँ, या ठहर जाओ करवाता हूँ सही। तो गिवन है या गिवन होगी, गिवन नहीं है फिर कैलकुलेट करनी है। अच्छा, तो जो हर साल की डेप्रिसिएशन होगी वो इनफ्लो के तौर पे आएगी कि आउटफ्लो के तौर पे? वो इन्वेस्टमेंट अप्रेजल में आएगी ही नहीं। वो कहाँ इन्वेस्टमेंट अप्रेजल में आएगी ही नहीं। रीजन क्या है? नॉन कैश आइटम है। शाबाश। और जो गेन या लॉस ऑन डिस्पोजल है वो भी नहीं है, क्यों नहीं आए? नॉन कैश है। बेहतरीन। The project would generate the following cash inflows year 1 2 3 4। तो कितने मैंने कॉलम बनाने हैं?
टैक्स का भी आएगा।
कुछ कह रहे हैं कितने कितने का ख्याल है चार बनेंगे, कितनों का ख्याल है पाँच, कितनों का ख्याल है छः। सुन लें सुन लें सुन लें, पांच बनेंगे। क्यों? पांचवा कौन सा होगा? ये तो कंफर्म बनेंगे। छठा बनेगा कि नहीं टैक्स वाला, वो सुन लें। अगर तो जिस साल का टैक्स है उसी साल में पे हो रहा है तो फिर पांच ही बनेंगे, फिर एक्स्ट्रा कॉलम नहीं बनेगा। लेकिन अगर वो कहता है कि लायबिलिटी जिस साल अराइज हुई टैक्स लायबिलिटी नेक्स्ट ईयर में पे होगी, तो इसका मतलब ईयर वन की ईयर टू में होगी, वो उधर ही फिट हो जाएगी, टू की थ्री में उधर ही फिट हो जाएगी, थ्री की फोर में उधर ही फिट हो जाएगी, फोर की लायबिलिटी फाइव में पे होगी, उसके लिए फिर आपको ईयर फाइव का कॉलम भी बनाना पड़ेगा। तो स्टार्ट में ये एक्स्ट्रा आया ईयर नॉट का, वो तो आता ही होता है। अगर क्वेश्चन में कह दे कि आपकी लायबिलिटी नेक्स्ट ईयर में पे होगी तो फिर ईयर ईयर फोर के साथ एक एंड पे भी एक्स्ट्रा कॉलम ऐड करना पड़ेगा। स्टार्ट में तो करते ही करते हैं ईयर नॉट का, एंड में भी एक्स्ट्रा कॉलम करना पड़ेगा, लेकिन उस ईयर सिक्स में सिर्फ एक फिगर आएगी, वो लायबिलिटी जो नेक्स्ट ईयर में पे होनी है। ये ना हो रेजिडुअल वैल्यू भी ईयर सिक्स में फिट कर दें, ईयर सिक्स में रेजिडुअल वैल्यू फिट नहीं होगी, वो तो ईयर फाइव में उसकी लाइफ खत्म हो रही तो डन जी। चलिए ईयर वन। अच्छा आप नोट कीजिए, उसने आपको सिर्फ कैश इनफ्लो दे दिए हैं, आउटफ्लो अलग इनफ्लो अलग नहीं दिया, नेट फिगर दे दिया। क्यों? आ क्यों? क्योंकि वो आपसे टैक्स की कैलकुलेशन, टैक्स का कंसेप्ट सिखाना चाह रहा है, तो इधर उधर की जो एक्स्ट्रा कैलकुलेशन है उसने उससे आपको बचा लिया इस इस सवाल में। क्यों? ताकि नया कंसेप्ट सीख रहे हैं, आपका सारे का सारा फोकस टैक्स वाली एडजस्टमेंट पे हो, तो गैर ज़रूरी एडजस्टमेंट्स उसने सारी हटा दी इस सवाल से। अच्छा, बाद में इसी क्वेश्चन को फिर बड़ा करके लेके आएगा, उसमें और एडजस्टमेंट डाल देगा, तो तब हैंडल कर लेंगे, अभी तो हम सीख रहे हैं ना। तो इसमें इनफ्लो और आउटफ्लो को अलग अलग नहीं लिखा, फिर ये भी अलग अलग नहीं बताया, इनफ्लो में ये रेवेन्यू ये है, मटेरियल आउटफ्लो में ये है, लेबर ये है, ओवरहेड ये है, फिक्स ये है, वेरिएबल ये है, कुछ चीज़ नहीं बताई। क्यों नहीं बताई ये सारी डिटेल? इनफ्लो और आउटफ्लो अमूमी तौर पे डिटेल में बताता है ना, इस क्वेश्चन में क्यों नहीं बताया? ताकि आपका पूरा फोकस टैक्स की एडजस्टमेंट समझने पे हो। डन जी। ये कहीं ये ना क्वेश्चन समझ गए सर जब भी टैक्स की एडजस्टमेंट आएगी क्वेश्चन इतना ही सादा होगा, नहीं होगा, ये तो सिर्फ समझाने के लिए।
Allowable initial allowance is 25%. Allowable initial, initial allowance एक टैक्स में होता है, इसलिए सिर्फ एक आधे क्वेश्चन में ये कंसेप्ट करवाया, बाकी क्वेश्चन में नहीं होता, बाकी रूटीन में कहता है। हाँ जी, ऐसा ना हो कि आप कहें सर हमने टैक्स में पढ़ा है, जब कभी फिक्स बाय करें इनिशियल अलाउंस 25% है, क्वेश्चन में कहे या ना कहे फिट कर दे इनिशियल अलाउंस। क्वेश्चन में कहे या ना कहे इनिशियल डेप्रिसिएशन अलाउंस एडजस्ट कर दिया करे, और नहीं कर, जिस क्वेश्चन में कहेगा उसी में करना है, वरना नहीं करना। इनिशियल अलाउंस एक स्पेशल अलाउंस होता है कि जो पहले साल आपको मिल जाता है ट्वेंटी। लेकिन क्या इसका ये मतलब है कि पहले साल में सिर्फ एक ही डेप्रिसिएशन होगी इनिशियल अलाउंस की, कि रेगुलर भी होगी? इनिशियल प्लस रेगुलर दोनों होंगी। इनिशियल ये ये पढ़ा हुआ आपने कंसेप्ट टैक्स में पढ़ा है? अच्छा, तो टैक्स में पढ़ना था और कहाँ पढ़ना था? <laughs> ओके, नहीं नहीं ठीक है, अच्छा किया क्लियर कर दिया, अच्छा। And normal depreciation is 10% under the reducing balance method. Reducing balance method को अंडरलाइन कीजिए। कभी क्वेश्चन में आएगा स्ट्रेट लाइन, कभी आएगा रिड्यूसिंग बैलेंस। ये ड-, हाँ? क्या बोले ना बहन, बोल क्या आपने नहीं बोला अभी, बोल, बोला नहीं आपने। हर, हर क्वेश्चन मुझे ये अल्फाज आए हैं, तीन तीन लफ्ज हर, अच्छा कोई बात नहीं, वैसे कभी कभी हेलुसिनेशन हो जाती है मुझे। तो रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड, डेप्रिसिएशन के दो मेथड होते हैं, एक होता है स्ट्रेट लाइन मेथड। इतनी काउंटिंग मुझे नहीं, मेरी काउंटिंग दो के बाद खत्म हो जाती है। क्या कह रहा है, मेरे सीए पे सवाल उठाया है इसने,
सर वो हाँ, आप बीकॉम से आए थे, ठीक हो गया।
क्या मतलब? बीकॉम से है, मैं सीए किया तो मेरा सीए क्या डाउनग्रेडेड हो गया है?
सर वो
मुझे सीए का स्टैंडर्ड वर्जन मिला है, आपको प्रीमियम वर्जन मिल रहा है।
हाफ सी
और भाई हाँ, और भी मेथड होते हैं, और कौन कौन से? एक sum, sum of the year digit method होता है, एक यूनिट ऑफ प्रोडक्शन मेथड होता है, ठीक है, और आउटपुट मेथड भी होता है, एक डबल डिक्लाइनिंग मेथड भी होता है, यूएसए में चलता है डबल डिक्लाइनिंग मेथड। हाँ हाँ जी, दो था बोल रहे हैं, ऐसे ना करें।
सर आप एक से दो दफा बोल रहे हैं।
मैंने तो भाई अपने स्कोप के अंदर रह के बताना ना। तो डेप्रिसिएशन के दो मेथड होते हैं, स्ट्रेट लाइन मेथड है, रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड है। स्ट्रेट लाइन मेथड क्वेश्चन में जो मेथड कहे वैसे करना है, क्वेश्चन में चुप कर जाओ, ए भाई चाय पी ली मेरे से बाद में, इसको पूरे लेक्चर में बोलने नहीं देना तुम्हें, ठीक है, पक्की बात है।
सर ये नहीं रोक सकता।
क्वेश्चन, क्वेश्चन सुन ले। डेप्रिसिएशन के दो मेथड है, straight line method, reducing balance method. अगर क्वेश्चन में मेंशन है जो वही मेथड के मुताबिक कैलकुलेशन करेंगे, मेंशन नहीं है स्ट्रेट लाइन मेथड प्रेफर्ड किया जाता है। स्ट्रेट लाइन मेथड में कैलकुलेशन करने का तरीकाकार क्या है कि cost minus residual value divided by useful life, और अगर रेट दिया हुआ है तो cost minus useful life multiplied by depreciation, sorry cost minus residual value multiplied by depreciation rate. लेकिन अगर रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड है, सबसे अहम चीज़ याद रखिए, सबसे अहम रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड है रेजिडुअल वैल्यू को माइनस नहीं करना। स्ट्रेट लाइन मेथड है रेजिडुअल वैल्यू को माइनस करना है। ये अहम कंसेप्ट है कैलकुलेशन में, इसको ना भूलिएगा। कह रहा है डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करो रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड में, तो बिल्कुल ठीक है, हम इसमें रेजिडुअल वैल्यू को लेस नहीं करेंगे, ये जहन में रखिएगा। रिड्यूसिंग बैलेंस का मतलब क्या है, रेजिडुअल वैल्यू को लेस नहीं करना। Tax on profit is payable at the rate of 32%। ये वो रेट है जिसकी वजह से हमारा क्वेश्चन डबल हो गया, और ये वो लाइन है जिसकी वजह से हम ये सेलेक्ट किया है, क्वेश्चन कर रहे हैं, ठीक है। फिर कह रहा है it is expected to have a scrap value of rupees 20,000 at the end of year 4। ये क्या चीज है? ये रेजिडुअल वैल्यू है at the end of year year 4। इसका मतलब है ये ईयर 4 में आउट, ये इनफ्लो के तौर पे आएगी, ये एक तरह से सेल प्राइस होती है, इनफ्लो के तौर पे आएगी। क्या डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करते हुए 20,000 को लेस करना है? नहीं करना। क्लियर? नहीं करना। Post tax cost of capital is 9%। Post tax cost of capital क्या है? ये क्या चीज है post tax cost of capital? ये वो डिस्काउंट रेट है जिसको यूज करते हुए एनपीवी कैलकुलेट करनी है। क्लियर जी? मेरा पहला क्वेश्चन, कैलकुलेट प्रॉफिट और loss on disposal of fixed asset. Calculate profit, ये आपके लिए भी चैलेंज है, ऑनलाइन वाले स्टूडेंट्स के लिए भी चैलेंज है। आपने डिस्पोजल अकाउंट बनाना आता है आपको? आपका नहीं, आपके अकाउंटिंग के टीचर का इम्तिहान है आज। आ, ना ना ना, डिस्पोजल अकाउंट बनाना है और एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन हर साल की अलग अलग शो करवानी है। ईयर 1 की ये है सर, ईयर 2 की ये है, ईयर 3 की ये है, ईयर 4 की ये। अच्छा बताएं, मुश्किल काम तो नहीं है ये, बल्कि अकाउंटिंग का काम है, लेकिन मैं देखना चाहता हूँ अकाउंटिंग भी अब मुझे ही सिखानी पड़ेगी कि आप कुछ सीख के आए हैं।
कैलकुलेट रिक्वायरमेंट क्या है इस क्वेश्चन में? कैलकुलेट गेन या loss on disposal of fix asset, और डिस्पोजल अकाउंट में क्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन सिंगल फिगर नहीं चाहिए मेरे को, हर साल की अलग अलग शो करवानी है। ईयर वन की ये, ईयर टू की ये, ईयर थ्री की ये, ईयर फोर की ये, और फिर वो डब्बा बना के नीचे टोटल बनाते हो ना टोटल अकाउंटिंग में। देखते हैं कौन माई का लाल सबसे पहले सही इसको कैलकुलेट करता है। आपका टाइम स्टार्ट होता है अब। ऑनलाइन वाले स्टूडेंट्स आप लोग भी कीजिए जी। उम्मीद है आपने कैलकुलेशन कर ली होगी। जो स्टूडेंट्स कैलकुलेशन नहीं कर पाए उनके लिए मैं शेयर कर देता हूँ। सबसे पहले लाजमी नहीं है इस क्वेश्चन में याद रखिए डिस्पोजल अकाउंट बनाना, लेकिन अगर टैक्स की एडजस्टमेंट होना तो स्टार्ट में ड्यूरिंग क्वेश्चन या एंड ऑफ द क्वेश्चन आपको डिस्पोजल अकाउंट बनाना पड़ेगा। और मैं हाईली रिकमेंड करता हूं कि आप डिस्पोजल अकाउंट बना लिया करें पूरा क्वेश्चन पढ़ने के बाद, बल्कि अगर पहले डिस्पोजल अकाउंट ही बना लिया करें तो वो भी बेहतर है, बाद में भी बनाए तो मसला कोई, लेकिन डिस्पोजल अकाउंट बनाना ज़रूर है। जब कभी टैक्स की कैलकुलेशन होगी आपने डिस्पोजल अकाउंट ज़रूर बनाना है और डिस्पोजल अकाउंट में हर साल की डेप्रिसिएशन अलग अलग शो करवानी है। इसकी एक रीज़न है जो बाद में बताऊंगा। तो अभी आइए इस क्वेश्चन का डिस्पोजल अकाउंट बनाते हैं। इस क्वेश्चन में ये रफ में मैं बना रहा हूँ डिस्पोजल अकाउंट। ये है जी डिस्पोजल अकाउंट। इक्विपमेंट की कॉस्ट क्या है? कॉस्ट क्या है जी? एटी थाउजेंड। एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन कितने साल हैं जी? चार। Year one, year two, year three, year, यहां पे सुन लीजिए, हमने डिस्पोजल अकाउंट बनाना है अकाउंटिंग के रूल्स के मुताबिक। डिस्पोजल अकाउंट अकाउंटिंग में बनाते हैं ना, अकाउंटिंग में एफ आर वन में सीखा, एफ आर टू में, एफ आर वन में काउंटिंग। तो आपने इसे काउंटिंग के रूल्स, यानी टैक्स में हो सकता है वो कहे कि full year depreciation in the year of purchase, no depreciation in the year of sale. लेकिन ये पहले अकाउंटिंग में भी रूल हुआ करता था, लेकिन आज से तकरीबन कोई पंद्रह साल पहले, ये पंद्रह बीस साल पहले ये रूल ऑब्सोलीट हो चुका है। अब वो काउंटिंग में कहते हैं भाई जिस दिन एसेट पर अवेलेबल फॉर यूज हुआ ना, उस दिन से डेप्रिसिएशन स्टार्ट करो।
और जिस दिन आपने उसको आई एस सिक्सटीन से डी रिकग्नाइज किया, या आसान अल्फाज में कहें तो जिस दिन डिस्पोज किया ना, उस दिन तक की डेप्रिसिएशन आपने कैलकुलेट करनी है। यानी काउंटिंग में दिनों के हिसाब पे पहुंच गया। टैक्स वालों ने शायद अपनी आसानी के लिए कहा है full year in year of purchase, no in the year. ये डिस्पोजल अकाउंट बनेगा काउंटिंग के मुताबिक, याद रखें। कैलकुलेट टैक्स, भाई अकाउंटेंट भी तो टैक्स कैलकुलेट करते हैं। तो सिंपल जहन में रखिएगा, डिस्पोजल अकाउंट में जैसे जैसे रेट देगा वो इंफॉर्मेशन हम क्वेश्चन की यूज करेंगे, लेकिन डिस्पोजल अकाउंट बनाते हुए हमने फाइनेंस मैनेजर नहीं बनना, क्या बनना है? अकाउंटेंट। क्योंकि टैक्स की कैलकुलेशन जो है ना, इसमें हम क्या बन जाते हैं? अकाउंट। तो इसमें हर साल की डेप्रिसिएशन आएगी, चार साल लाइफ है चारों, ये ना हो चौथे साल की डेप्रिसिएशन आप लिखें ही ना, ठीक है, चारों साल। ईयर वन की डेप्रिसिएशन क्या है अब? इनिशियल अलाउेबल अलाउंस 25% है, एसेट है 80,000 का, 80,000 को 25% से मल्टीप्लाई करें, 20,000 ले तो आ गया इनिशियल अलाउंस, और फिर इसमें प्लस रेगुलर 10% है, तो 10% अहम सवाल है, 10% 80,000 से मल्टीप्लाई करेंगे ना, क्यों डब्ल्यू डी वी है, इनिशियल अलाउंस लेस करने के बाद चाहे ईयर वन है, लेकिन इनिशियल अलाउंस के बाद यानी 60,000 इंटू 10% 6,000, तो ईयर वन की जो डेप्रिसिएशन है याद रखें वो क्या होगी? 26,000। क्या होगी? 20,000 plus 6,000, 20,000 initial depreciation, 6,000 regular, कितनी हो गई? 26,000। ईयर टू की डेप्रिसिएशन क्या होगी? 80,000 माइनस 26,000 इंटू 10%, 5400, 5400। ईयर थ्री की डेप्रिसिएशन क्या होगी? 80,000 माइनस 26,000 माइनस 5400, जो आंसर आया मल्टीप्लाइड बाय 10%, 4860। ईयर फोर की depreciation cost 80,000 minus 26,000 minus 5400 minus 4860, जो आंसर आया मल्टीप्लाइड बाय 10%, फोर फोर थ्री सेवन फोर। अब मुझे इसको कंफर्म करवाएं, क्या आप कन्विंस्ड हैं स्टारिक मार्क के ईयर फोर की डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करनी है? क्या ईयर फोर में डेप्रिसिएशन लिखनी है कि नहीं? कैलकुलेट करके लिखनी है कि बैलेंसिंग फिगर?
बैलेंसिंग फिगर तो नहीं ना यूज करते होते हम, कैलकुलेट करेंगे। शाबाश, ये आखिरी साल की फिर से बताए, क्योंकि ये भाई ने जो सवाल पूछा है ना कि टैक्स में कहते थे लास्ट ईयर में कोई डेप्रिसिएशन नहीं तो मेरा रिस्क बढ़ गया, कहीं आप वो कंसेप्ट इधर भी ना ले आए। ठीक है, यहाँ पे हम कैलकुलेशन टैक्स की कर जरूर रहे हैं लेकिन अकाउंटेंट बन गए। तो लास्ट ईयर में भैया डेप्रिसिएशन की कैलकुलेशन आएगी कि नहीं आएगी? आएगी। कैलकुलेट करनी है कि बैलेंसिंग फिगर कैलकुलेट करनी है। ठीक है जी। अच्छा ये अब क्या रेजिडुअल वैल्यू आती है डिस्पोजल अकाउंट में? बिल्कुल। असल में रेजिडुअल वैल्यू होती है जो कैश रिसीव हुआ है एंड पे। रेजिडुअल वैल्यू क्या होती है? कैश। तो इधर मैं लिख दूंगा इसको, ये तो आ जाएगा मेरा टोटल होके, ये कितनी आई क्यूमुलेटिव डेप्रिसिएशन? Four zero four zero six three four, और ऊपर रेजिडुअल वैल्यू ये यानी कैश रिसीव्ड है। अगर मैं प्रॉपर करवाना होता तो यहाँ लिखता कैश रिसीव्ड ऑन डिस्पोजल, लेकिन मैं रफ वर्किंग कर रहा हूँ। रेजिडुअल वैल्यू कितनी है? 20,000। कॉस्ट में से रेजिडुअल वैल्यू क्यों नहीं लेस की डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करते हुए, क्यों नहीं की कल? यस, क्योंकि डब्ल्यू डी मेथड है। यहां तक क्लियर? कॉस्ट में से रेजिडुअल। अब बैलेंसिंग, अब क्या करना है, गेन या लॉस? तो बताइए किधर आया है? 60,000, ये इस साइड पे आया है ना। गेन या लॉस क्या होता है? ये इस साइड पे आए, ये सारी एंट्री में ये सारी साइड डेबिट होती है जनरल एंट्री में, और ये क्रेडिट होती है। तो ये डेबिट होगा तो क्या होगा, यहाँ पे लिख देंगे हम प्रॉफिट एंड लॉस, ब्रैकेट में लिख देंगे लॉस। कितना लॉस है जी? 19366। यहां तक कोई प्रॉब्लम? अब सुन लीजिए, डिस्पोजल अकाउंट का हमारे इन्वेस्टमेंट अप्रेजल से क्या लेना देना है ये सुन लें। डिस्पोजल अकाउंट का हमारे इन्वेस्टमेंट अप्रेजल से क्या लेना देना है, गौर से सुन लीजिए। इनिशियल इन्वेस्टमेंट ईयर नॉट में outflow, residual value last year में इनफ्लो।
डेप्रीसिएशन, हर साल की डेप्रीसिएशन हमारे इन्वेस्टमेंट अप्रेजल में नहीं आएगी, लेकिन टैक्स की कैलकुलेशन में आएगी। इसीलिए कि टैक्स में डेप्रीसिएशन लेस करने की इजाज़त है, टैक्स वाले डेप्रीसिएशन को अलाउ करते हैं, इसीलिए डेप्रीसिएशन हमारे मेन इन्वेस्टमेंट अप्रेजल के फॉर्मेट में नहीं आएगी, टैक्स की कैलकुलेशन में आएगी। ये और ईयर वाइज, ईयर वन वाली डेप्रिसिएशन ईयर वन में आएगी, ईयर टू वाली डेप्रिसिएशन ईयर टू में आएगी, ईयर थ्री वाली डेप्रिसिएशन ईयर थ्री में आएगी, ईयर फोर वाली डेप्रिसिएशन ईयर फोर में आएगी। अच्छा, अब अगर कंसेप्ट पे किया तो मुझे बताइए, प्रॉफिट, ये जो लॉस ऑन डिस्पोजल है इसका करेक्ट ट्रीटमेंट क्या है इन्वेस्टमेंट अप्रेजल में? लॉस ऑन डिस्पोजल का इन्वेस्टमेंट अप्रेजल की कैलकुलेशन में नहीं आएगी, शाबाश, टैक्स की कैलकुलेशन में आएगी, क्योंकि टैक्स वाले जो गेन या लॉस ऑन डिस्पोजल है इसको अलाउ करते हैं। ये बात समझ आ गई? चलिए अब आइए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले एक असूल जहन में रखिएगा, एक असूल जहन में रखिएगा। मैंने आपको बताया, आपके सामने ऑप्शन रखता हूं, short but complex, lengthy but easy. ये डिसीजन आपको ना तकरीबन हर सब्जेक्ट में करना पड़ता है अनफॉर्चुनेटली। क्या? शॉर्ट बट कम्प्लेक्स, दूसरा लेंथी बट इजी। कितनों का ख्याल है हमारा टीचिंग मेथड हो शॉर्ट बट कम्प्लेक्स, और कितनों का ख्याल है टीचिंग मेथड हो lengthy but easy. Lengthy but easy वाले, इसीलिए याद रखें मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे दो फॉर्मेट बनाता हूँ ताकि ये इन्वेस्टमेंट अप्रेजल के रूल्स अलग रहें, टैक्स के रूल्स अलग रहें। कुछ जगहों पे और आई कैप के सोल्यूशन में इसको एक ही फॉर्मेट में फिट कर दिया जाता है। यकीन कीजिए मैंने दो तीन दफ़ा बड़ी कोशिश की, मुझे नहीं समझ आया। हर चीज़ फिट कर देते उसके अंदर ही। मैं करने वाले जिनको ग्रिप है ना उनको पता होगा शायद, मुझे समझ नहीं आती। वो कभी एक ही चीज़ लेस हो रही होती है, कभी वो चीज़ फिर ऐड हो रही होती है, फिर रिवर्स हो रही होती है, वो मिक्स हो जाता है। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, दोनों की कैलकुलेशन, फॉर्मेट थोड़ा सा लेंथी होगा शायद ट्वेंटी परसेंट, लेकिन इंशाल्लाह कंसेप्चुअल क्लैरिटी के साथ होगा और गलती नहीं होगी।
पेपर जल्दी करना अहम है कि सही करना? सही करना। लेकिन साथ ही साथ जहन में रखें, मुझे ये भी पता है कि टाइम भी तीन घंटे है, उसके अंदर करना है। तो आपको कोई ऐसी स्ट्रेटजी नहीं बताऊंगा जिसमें उस क्वेश्चन के एलोकेटेड टाइम से ज़्यादा टाइम लग रहा हो, ज़्यादा टाइम लग रहा हो, ठीक है। तो यहाँ पे टैक्स की कैलकुलेशन हम हमेशा अलग करेंगे, अलग करेंगे, और इन्वेस्टमेंट अप्रेजल की कैलकुलेशन हमेशा अलग। आपने इसी मेथड को फॉलो करना है। फाइनेंस पढ़ाते हुए कुछ स्ट्रेटजीज हैं जो कि अमूमी तौर पे नहीं करवाई जाती हमारे बाज़ स्टूडेंट बताते होते हैं कि बाज़ का सर ये ऐसे होता है ऐसे, लेकिन मेरी जिसमें शरह सदर है आपको इंशाल्लाह वही करवाऊंगा और जिम्मेदार हूँ। जो कैलकुलेशन, जो फॉर्मेट, जो तरीकाकार बताऊंगा उसका जिम्मेदार हूँ। और मेरा एक ही टारगेट होता है, फॉर्मेट एक हो चाहे थोड़ा सा लेंथ ही हो, हर क्वेश्चन लेकिन उसमें कवर हो जाए। हमें बार बार क्वेश्चन चेंज होने से फॉर्मेट चेंज ना कर, वरना एग्जाम में बैठ के आधा टाइम आप यही सोचते रहेंगे फॉर्मेट बनाना कैसे है। तो ये हम स्टार्ट कर रहे हैं पहले कहाँ से, इनिशियल अलाउंस से। सबसे पहले ये कैलकुलेशन है इन्वेस्टमेंट अप्रेजल की, इस पे इन्वेस्टमेंट, ये ऊपर वाली कैलकुलेशन करते हुए हमने फाइनेंस मैनेजर बन के सोचना है, नीचे वाली कैलकुलेशन करते हुए अकाउंटेंट। यहाँ पे अकाउंटिंग के रूल बनेंगे, यानी अक्रूअल, इन इससे भी आसान अल्फाज, ये कैश बेसिस के मुताबिक बनेगा और ये टैक्स की कैलकुलेशन अक्रूअल बेसिस के मुताबिक होगी। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या लिखना है, इनिशियल इन्वेस्टमेंट, जो क्या है, इक्विपमेंट है जी, इक्विपमेंट। अब इक्विपमेंट का क्या करना है ट्रीटमेंट, ईयर नॉट में आउटफ्लो और लास्ट ईयर में इनफ्लो। ईयर नॉट में आउटफ्लो कितना है, एटी थाउजेंड, और लास्ट ईयर में इनफ्लो कितना है, ट्वेंटी थाउजेंड। कोई प्रॉब्लम? मैं इधर टिक लगा दिया भाई, इसकी मैंने एंट्री कर दी अपने उधर, इधर इसकी कर दी। चेक पॉइंट, कोई प्रॉब्लम? कोई प्रॉब्लम नहीं, पक्का। इसके बाद project would generate the following cash inflows. Project के ये ये कैश इनफ्लोज होंगे। ईयर वन में फिफ्टी थाउजेंड। अब ये ये मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ ऑपरेटिंग कैश फ्लो, क्या लिख रहा हूँ यहाँ पे उसने नेट करके दिए हैं। अमूमी तौर पे इनफ्लो अलग देगा, आउटफ्लो अलग देगा। जब इनफ्लो अलग और आउटफ्लो अलग हो तो आपने क्या करना है, इनफ्लो को अलग कर देना है, आउटफ्लो अलग कर देना है।
ईयर वन में कितना है? फिफ्टी थाउजेंड। ईयर टू में कितना है? फोर्टी थाउजेंड। ईयर थ्री में कितना है? ट्वेंटी थाउजेंड। ईयर फोर में कितना है? टेन थाउजेंड। चेक पॉइंट, कोई प्रॉब्लम? कोई प्रॉब्लम नहीं है, पक्की बात है। हम्म? फिर कह रहा है allowable initial allowance is 25% and normal depreciation ये है। कोई प्रॉब्लम? क्या डेप्रिसिएशन की एंट्री करेंगे हम यहाँ पे? क्यों नहीं करेंगे? क्या नीचे टैक्स की कैलकुलेशन में करेंगे? बिल्कुल करेंगे। Tax on profit is payable at the rate of 32%। क्या टैक्स हमारे पास आउट पे करना पड़ता है? टैक्स कैश आइटम है कि non cash item? Tax cash expense है, नॉन कैश नहीं है। इसीलिए टैक्स की फिगर जो है वो हमारे कैश फ्लोज में आएगी, टैक्स एक्सपेंस। लेकिन इसके साथ हमेशा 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 लिखा करेंगे वर्किंग वन। यहाँ तक क्लियर? अब सुनिए टैक्स की कैलकुलेशन। टैक्स वाले कैसे कैलकुलेट करेंगे? भाई कैश एक्सपेंस तो सारे वो माने ही मानेंगे, कैश इनकम मानेंगे, एक्सपेंस मानेंगे। मुझे ज़रा बताइए तरतीब से, क्या कैश वाले हमारा, सॉरी टैक्स वाले हमारा कैश रेवेन्यू मानते हैं? क्या टैक्स वाले हमारा कैश एक्सपेंस मानते हैं? जो एक्सपेंस कैश में होगा मानते हैं? सोच के जवाब दीजिएगा। अब मिलियन डॉलर क्वेश्चन आने लगा है, क्या टैक्स वाले हमारे अपॉर्चुनिटी कॉस्ट मानते हैं? पक्की बात है भैया, टैक्स वाले अपॉर्चुनिटी कॉस्ट मांगते हैं? नहीं मानते हैं। क्या हमारे इन्वेस्टमेंट अप्रेजल की कैलकुलेशन में अपॉर्चुनिटी कॉस्ट आता है? हमारे इन्वेस्टमेंट अप्रेजल की कैलकुलेशन में अपॉर्चुनिटी कॉस्ट आता है? क्या टैक्स वाले मानते हैं? तो याद रखिए हमेशा अपॉर्चुनिटी कॉस्ट हमारी इन्वेस्टमेंट अप्रेजल की कैलकुलेशन में आएगा, टैक्स की कैलकुलेशन में नहीं आएगा। फिर से अपॉर्चुनिटी कॉस्ट हमारे इन्वेस्टमेंट अप्रेजल की कैलकुलेशन में आएगा, टैक्स की कैलकुलेशन में नहीं आएगा। चाहे एक साल किया चाहे दस साल किया, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट नहीं आनी।
नेट ऑफ टैक्स होके आएगा ना?
जी हाँ, लेकिन ऊपर आएगा वो नेट ऑफ टैक्स होके, वो आपको सिखाया, ऊपर आएगा नेट ऑफ टैक्स होके ऊपर, ठीक है, वो फिगर जो आएगी नेट ऑफ टैक्स है, क्योंकि जो हमें नेट बेनिफिट होता है ना डिक्रीज इन डिमांड का, वो फिर सेल्स, कॉस्ट ऑफ सेल्स और टैक्स सारा कुछ नेट होके आता है। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट इन्वेस्टमेंट अप्रेजल में आएगा? क्यों नहीं आएगा? टैक्स वाले नहीं मानते। इसीलिए जब आपने टैक्स की कैलकुलेशन लिखनी है तो पहली आइटम अपॉर्चुनिटी कॉस्ट नहीं होगी, हालांकि ऊपर शायद अपॉर्चुनिटी कॉस्ट हो। पहली आइटम क्या होगी? नेट नेट कैश फ्लो। क्या आएगी? नेट कैश फ्लो, जो इस क्वेश्चन में कितना है? Fifty thousand, forty thousand, twenty thousand, ten thousand. देखिए ऐसा ही नहीं है, नेट कैश फ्लो यही है ना, क्योंकि कैश इनफ्लो आउटफ्लो इधर आ गया, जो नॉन कैश आइटम होगी वो फिर इसके बाद शो करवाएंगे। भाई स्टार्ट करें कैश आइटम से और फिर इसके बाद जो नॉन कैश आइटम है वो उसके बाद शो करवाएंगे, इधर शो करवानी है। तो नेट क्या, अच्छा याद रखिए समटाइम ऐसा होता है, यहाँ पे तो उसने दोनों नेट कर दिया ना, किसी क्वेश्चन में हो सकता है इनफ्लो कहे ये है, आउटफ्लो कहे ये और ये है, ऊपर एक आइटम हो इनफ्लो की, तीन आइटम हो आउटफ्लो की, ऐसा पॉसिबल है। आपने क्या करना है, उसकी नेट करके ना नेट फिगर यहां पे लिख दे, उसकी चार आइटम दोबारा रिपीट करने की जरूरत नहीं है। ये समझ रहे हैं क्या बोला? तो यहां पे क्या एज इट इज फॉर्मेट देखिए कैसे बना, ऊपर जैसे ईयर वन, ईयर टू, ईयर थ्री, ईयर फोर है ना, नीचे भी इसी तरीके ईयर वन, ईयर टू, ईयर थ्री, ईयर फोर बनना है। हालांकि अगले सफे पे भी बना सकते हैं, लेकिन आपने टैक्स की कैलकुलेशन सेम पेज पे करनी है, कोशिश करना है टैक्स की कैलकुलेशन उधर ही, वो जो जैसे ऊपर आ रहा है वैसे नीचे, लाजमी नहीं है, कोशिश है, रिकमेंडेड है। ऊपर फिफ्टी थाउजेंड, नीचे भी फिफ्टी थाउजेंड और फोर्टी थाउजेंड और, और तो टैक्स की कैलकुलेशन के असूल सुन लें। नंबर वन, कोशिश करने ऊपर जो फॉर्मेट है एज इट इज नीचे कॉपी कर दें। ईयर नॉट नहीं आएगा, टैक्स वाले ईयर नॉट नहीं होते, टैक्स वाले ईयर नॉट को ईयर वन नहीं कहते हैं, ठीक। दूसरा असूल, पहला असूल फॉर्मेट ऊपर से कॉपी करके नीचे ड्रैग करना है। दूसरा असूल, इन्वेस्टमेंट अप्रेजल करते हुए फाइनेंस मैनेजर बनना है, टैक्स की कैलकुलेशन करते हुए अकाउंटेंट बनना है, यानी अकाउंटिंग के असूल अप्लाई करना है।
इसी वजह से, इस दूसरे असूल की वजह से कुछ आइटम्स ऐसी होती हैं जो ऊपर इन्वेस्टमेंट अप्रेजल में है, नीचे नहीं आती, और कुछ ऐसी होती हैं जो ऊपर नहीं होती, नीचे आती हैं। जैसे ऊपर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट आती है इन्वेस्टमेंट अप्रेजल में, टैक्स की कैलकुलेशन में अपॉर्चुनिटी कॉस्ट नहीं आती, क्यों? टैक्स वाले उसको नहीं मानते। ऊपर इक्विपमेंट और रेजिडुअल वैल्यू आती है, नीचे टैक्स की कैलकुलेशन में इक्विपमेंट और रेजिडुअल वैल्यू नहीं आती, क्यों? टैक्स वाले उसे नहीं मानते। और ऊपर डेप्रिसिएशन नहीं आती क्योंकि वो नॉन कैश आइटम है, लेकिन टैक्स की कैलकुलेशन में आएगी, क्यों? टैक्स वाले उसको मानते हैं। ऊपर गेन या लॉस ऑन डिस्पोजल नहीं आता, क्यों? नॉन कैश आइटम है, नीचे टैक्स की कैलकुलेशन में आएगा, क्यों? टैक्स वाले उसको मानते हैं। भी समझ आ रही है बात? तो इसलिए नेट कैश फ्लो आ गया। अब इसके बाद क्या करना है हमने, क्या कोई ऐसा एक्सपेंस है जो अब नीचे शो होगा? बिल्कुल, क्या है? Non cash item. Cash item adjust कर शो करवा दी। अब non cash, non cash item में सबसे बड़ी एग्जांपल क्या है? डेप्रिसिएशन। और अब आपको समझ आएगी कि मैंने क्यों कहा था कि इधर डेप्रिसिएशन ईयर वाइज कैलकुलेट करो, ताकि एक तीर से दो शिकार हो जाएं, हमारा प्रॉफिट भी कैलकुलेट हो जाए और हमारी हर साल की डेप्रिसिएशन भी निमट जाए। इधर से दोबारा आप कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। ईयर वन की डेप्रिसिएशन कितनी है? 26,000। ईयर टू की कितनी है? दोबारा कैलकुलेशन की जरूरत नहीं, fifty four, four eight six zero, four three seven four. ये एक्सपेंस है, नेगेटिव कर दिया। और साथ ही साथ ये गेन था कि लॉस था? लॉस था। लॉस ऑन डिस्पोजल, क्या लॉस ऑन किस साल में आएगा? ईयर फोर में आया है जी one nine three double six, one nine three double six, ये भी लॉस है। क्लियर? कोई प्रॉब्लम यहां तक? कोई प्रॉब्लम नहीं। चेक पॉइंट है जी, डेप्रिसिएशन चेक कर लीजिए।
सर आप कह रहे हैं कि टैक्स वाले जो मानते हैं डेप्रिसिएशन, हमने वो वो जो गेन का वो कैलकुलेट किया ना, वो हमने अकाउंटिंग के तौर पे कैलकुलेट किया, अकाउंटिंग गेन है, मगर टैक्स वाले वो अपना गेन खुद निकालते हैं।
नहीं नहीं, टैक्स में भी यही गेन जाएगा भैया।
तो जब हम डेफर्ड टैक्स पढ़ा
वो उस दिन, अब देखिए, अब आप ये ना सोचे कि एफबीआर वाले कैसे कैलकुलेशन करेंगे, ना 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 ना, एफबीआर वाले कैलकुलेशन कैसे करेंगे ये नहीं सोचना। हमने सिर्फ ये देखना है कि हमारी टैक्स की फिगर क्या आएगी, उसके लिहाज से इन्वेस्टमेंट अप्रेजल करनी है। याद रखें, हमारा अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव इन्वेस्टमेंट अप्रेजल की कैलकुलेशन करना है। एफबीआर, एफबीआर क्या करेगा एफबीआर जाने, हमें क्वेश्चन में उसने क्या कहा है हम वो करेंगे।
क्वेश्चन में उसने कहा इनिशियल अलाउंस देना है, देना है। <coughs> क्वेश्चन में उसने कहा डेप्रिसिएशन रेट टेन परसेंट होगा, ये हर साल का होता है, तो हमने आखिरी साल में भी डेप्रिसिएशन का रेट अप्लाई करना है।
सर रेजिडुअल वैल्यू नहीं आएगी, ये भी तो इनफ्लो है। रेजिडुअल वैल्यू जो है बीस हज़ार वो नहीं आएगी लॉस
बीस हजार भी तो इनफ्लो, रेजिडुअल वैल्यू बीस हजार भी तो इनफ्लो है, वो यहाँ पे नहीं आएगी।
वो तो लिख दिया ना।
एफबीआर वाले कहते हैं हमें इससे गर्ज नहीं है कि एसेट बेचने से आपको कितने पैसे मिले, टैक्स उस पर नहीं लगाएंगे। आपको एसेट बेच के प्रॉफिट कितना हुआ, लॉस कितना हुआ, टैक्स में उसको कंसीडर करेंगे। तो असल में आप देखें ये ट्वेंटी थाउजेंड डायरेक्टली टैक्सेबल नहीं होगा, लेकिन इस ट्वेंटी थाउजेंड को लॉस कैलकुलेट करते हुए कंसीडर कर लिया गया है। उस ट्वेंटी थाउजेंड को ये लॉस की कैलकुलेशन की फिगर कैलकुलेट करते हुए रेजिडुअल वैल्यू को कंसीडर कर, तो ये नहीं है कि एफबीआर वालों ने रेजिडुअल वैल्यू को कंप्लीटली इग्नोर कर दिया है, कंसीडर किया है, लेकिन किस लिए? डिस्पोजल अकाउंट में गेन या लॉस कैलकुलेट करने के लिए। क्लियर जी? नॉन कैश आइटम कोई रह तो नहीं गई कोई नॉन? हाँ, अब क्या करना है?
अब नेट करना।
सिंपल टैक्स कैलकुलेट कर लें। टैक्सेबल प्रॉफिट कितना आ गया? अब आ जाएगा यहाँ पे टैक्सेबल प्रॉफिट क्या आ जाएगा? टैक्सेबल प्रॉफिट कितना है जी?
Twenty four thousand,
Twenty four thousand,
thirty four thousand six hundred,
thirty four thousand six hundred,
fifteen one four zero,
fifteen one four zero,
no nothing,
nothing नहीं, नेगेटिव तो आना, टैक्स ज्यादा टैक्स दे दिया, वापस नहीं लेना एफबीआर वालों से।
three seven four zero, one three seven four zero.
क्या? One three seven four zero negative, यानी ये टैक्सेबल लॉस है। ठीक है जी।
सर लॉस पे तो टैक्स होता ही नहीं है।
लॉस पे टैक्स नहीं होता भाई, रिफंडेबल होता है। ऐसे ना कर यार, होता नहीं है भाई का भाई टैक्स के मामले में बहुत सीरियस मैंने ये देखा है। हाँ, ऐसा है। लॉस पे भी टैक्स होता है रिफंडेबल, और चेक दिए भी जाते हैं कंपनीज को। नहीं, नहीं पाकिस्तान में भी दिए जाते हैं, वो डिपेंड करता है, तरीकाकार वो नहीं होता जो किताबों में लिखा हुआ है। तरीकाकार रिफंड हाँ, थोड़ा सा प्रैक्टिस में चेंज होता है ना। टैक्सेबल प्रॉफिट, तो अब टैक्स पेमेंट क्या होगी? टैक्स पेमेंट क्या होगी? ये तो टैक्सेबल प्रॉफिट है ना। टैक्स पेमेंट क्या हो? At the rate of thirty two percent, बल्कि यूं कह लें टैक्स लाइबिलिटी क्या होगी? Tax liability at the rate of thirty two percent क्या है जी? ट्वेंटी फोर थाउजेंड की
Seven six eight zero.
Seven six eight zero. Two की
Double one zero seven.
Double one zero seven.
Two.
Year three की
Four eight four five.
Four eight
Four five.
Four five और ईयर थ्री की
Four three nine seven.
Four three nine Seven.
Seven.
ये नेगेटिव है, यानी ये टैक्सेबल एसेट। यहां तक क्लियर है। अब सुनिए, अगर तो क्वेश्चन में उसने कहा है कि tax will be paid in the same year in which liability arises, क्या बोला है? Tax will be paid in the same year in which liability arises, तो ये सेवन सिक्स एट जीरो की लाइबिलिटी कब पे होगी? ईयर वन की लाइबिलिटी कब पे होगी? ईयर वन में। ईयर टू की लाइबिलिटी कब पे होगी? ईयर थ्री की लाइबिलिटी कब पे होगी? थ्री। ईयर फोर का रिफंड कब मिलेगा? ईयर फोर में। और अगर क्वेश्चन में उसने बोला कि tax liability will be paid in following year,
तो फिर एक कॉलम
tax liability will be paid in following year, तो ईयर वन की टैक्स लाइबिलिटी कब पे होगी? ईयर टू की टैक्स लाइबिलिटी कब पे होगी? ईयर थ्री की टैक्स लाइबिलिटी कब पे होगी? ईयर फोर की कब होगी? यहां पे एक्स्ट्रा लेयर बनानी पड़ेगी। यानी कंसेप्ट ये नहीं है कि जब कभी टैक्स रेट देगा तो एंड पे एडिशनल कॉलम बनाना है। कंसेप्ट, कंसेप्ट क्या है? जब कभी टैक्स नेक्स्ट ईयर में पेएबल होगा, टैक्स लाइबिलिटी नेक्स्ट ईयर में पे होगी, फिर एंड पे एक्स्ट्रा कॉलम बनाना है। अगर सेम ईयर में टैक्स पे हो रहा है तो फिर एंड पे एक्स्ट्रा कॉलम बनाने की जरूरत नहीं है। क्लियर जी? तो मुझे बताइए इस क्वेश्चन में साइलेंट है, क्या अज्यूम करें? जो नॉर्मली होता है। नॉर्मली क्या होता है? Same year, liability will be paid in same year. तो सेवन सिक्स एट जीरो कब पे होगी?
Year one.
Seven six eight zero. Year two में कितनी लाइबिलिटी है?
Eleven zero seven two.
कितनी, कब पे होगी?
उसी साल।
One one zero seven two. Year three में कितनी टैक्स लाइबिलिटी है? कितनी, कब पे होगी?
Year three.
कब रिफंड होगा?
Year four.
Check point, एक एक फिगर को तसल्ली से देख लीजिए कैसे कैलकुलेट होके किधर आ रही है। कंसेप्ट यही, कैलकुलेशन दरमियान में अगले क्वेश्चंस में आएंगी, वो डिफरेंट मटेरियल, लेबर, ओवरहेड और ऑपरेट फिक्स है, वेरिएबल एक्सपेंसेस, कंसेप्ट यही रहेगा। कैलकुलेशन आएगी, कंसेप्ट इधर ही खत्म है इसी क्वेश्चन में, अगर समझ आ गया तो। आपने एक चीज नोट की, आपने एक चीज नोट की के नीचे पॉजिटिव है, क्योंकि टैक्स लाइबिलिटी है ना, जब पे करेंगे तो ये पेमेंट है, पेमेंट हम यहाँ पे नेगेटिव शो करवा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे तो टैक्स लाइबिलिटी कर दिया ना, तो आपको पता चल गया टैक्स लाइबिलिटी हेडिंग पढ़ के पता चल गया ये पे करना है, ठीक है। अकाउंटिंग में भी जब आप एक्सपेंसेस शो करते हैं ना इनकम स्टेटमेंट में, हर एक्सपेंस के साथ नेगेटिव फिगर नहीं लगा, ऐसा ही है, मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है। आप सिर्फ एक्सपेंसेस लिखते हैं और आगे अमाउंट सीधी सीधी लिखते जाते हैं, एंड में जाके उसको नेट करते हैं। आपको पता होता है एक्सपेंस आया हुआ है तो उसने ऐसी होना है। लेकिन इन्वेस्टमेंट अप्रेजल में ये ज़रूरी होता है कि आपने इनफ्लो को पॉजिटिव और आउटफ्लो को नेगेटिव शो करना है। क्लियर जी? कोई प्रॉब्लम? अब क्या करना है, नेट कर ले पहले, उसके बाद एनपीवी। ये आ जाएगा हमारा net cash flow. Year not में eighty thousand negative, four two three two zero positive है,
Eight nine
two eight nine two eight,
आगे one five one double five
one five one double five,
three four three nine seven.
अच्छा ये नेगेटिव नहीं है,
Three four three nine seven.
Three four three nine seven. अब ज़रा कैलकुलेट करें इसकी NPV at the rate of
Ji sir three double eight two five.
three double eight two five.
Sir ये सेपरेट सेपरेट करें या?
नहीं नहीं, अलग अलग करने की ज़रूरत नहीं है, इसकी अलग इसके अलग। आपको पता है four eight three two zero multiplied by one point zero nine power minus one plus two eight nine two eight multiplied by one point zero nine power two plus one five one double five multiplied by one point zero nine power minus three plus three four three nine seven multiplied by one point zero nine power minus four और इसके बाद माइनस एटी थाउजेंड। क्या आया जी? One nine two double four plus है जी, प्लस है, plus one nine two double four. तो क्या करना चाहिए? Project should be accepted.
क्लियर? कोई प्रॉब्लम तो नहीं? समझ आया? फिर से ज़रा क्विक रिवीजन कर लें। आज के लेक्चर में हमने सीखा कि अगर क्वेश्चन इन्वेस्टमेंट अप्रेजल के ऊपर टैक्स का इम्पैक्ट आए, कैसे इसको हैंडल करना है, टैक्स रेट अगर दिया हो। हमने जो अहम चीज़ें सीखी वो ये कि जब कभी क्वेश्चन के अंदर टैक्स रेट देगा, हमारा फॉर्मेट एक नहीं दो बनेंगे। एक रेगुलर होगा इन्वेस्टमेंट अप्रेजल वाला और दूसरा एग्जैक्टली उसके नीचे रेप्लिकेट करना है आपने टैक्स की कैलकुलेशन के लिए। वही ईयर वन टू थ्री फोर ऊपर, वही ईयर वन टू थ्री फोर नीचे। इन्वेस्टमेंट अप्रेजल का क्वेश्चन तो एज इट इज़ ऐसे ही होगा जैसे नॉर्मल होता है। टैक्स की कैलकुलेशन के लिए आपने डिस्पोजल अकाउंट बनाना है लाजमी। डिस्पोजल अकाउंट में टैक्स जो डेप्रिसिएशन होगी वो हर साल की अलग अलग शो करवानी है, ताकि बाद में जब हम टैक्स की कैलकुलेशन में यूज़ करें तो एज इट इज़ हमारे पास ईयर अलहदा हो, एज इट इज़ उसको पिक एंड ड्रॉप करते जाएं। अगर डिस्पोजल अकाउंट में हर साल की डेप्रिसिएशन अलग अलग शो करवाएंगे ना, फायदा क्या होगा, इसको पिक एंड ड्रॉप करते जाएंगे कैलकुलेशन। तो यहाँ पे स्टार्टिंग पॉइंट, अच्छा इसमें इन्वेस्टमेंट अप्रेजल में और टैक्स की कैलकुलेशन में फ़र्क क्या है? बेसिक डिफरेंस ये है, इन्वेस्टमेंट अप्रेजल कैश बेसिस पे बनती है और ये अक्रूअल बेसिस के ऊपर बनती है। इसीलिए कुछ आइटम्स ऐसी हैं जो कि इन्वेस्टमेंट अप्रेजल में आती हैं, टैक्स की कैलकुलेशन में नहीं, और कुछ आइटम ऐसी हैं जो टैक्स की कैलकुलेशन में आती हैं, इन्वेस्टमेंट अप्रेजल में नहीं। आपको उन आइटम्स का पता होना चाहिए, जैसे डेप्रिसिएशन, गेन या loss on disposal non cash item है, टैक्स की कैलकुलेशन में आएगा, इन्वेस्टमेंट अप्रेजल में नहीं। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट इन्वेस्टमेंट अप्रेजल में आएगा, टैक्स में नहीं आएगा। क्लियर? फिर इसके बाद आपने नेट टैक्स लाइबिलिटी कैलकुलेट करनी है रेट के लिहाज से। अमूमी तौर पे सेम ईयर में पे करवाता है, तो जो जिस साल की लाइबिलिटी है उसी साल में पे हो जाएगी। अगर कहीं पे नेगेटिव आता है तो उसका मतलब है वो फिर रिफंडेबल है, वो आपको रिसीव होगा, वो इनफ्लो आइटम के तौर पे आएगा। बाकी क्वेश्चन सेम, एनपीवी कैलकुलेट करनी है या आईआरआर है तो आईआरआर कैलकुलेट करनी है। क्लियर जी? कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हो पूछ लें। इसमें सबसे अहम चीज़ अब आपकी एक Home Assignment है, आपने छोटी सी Home Assignment है, आपने मुझे तीन कैटेगरीज बतानी है नेक्स्ट लेक्चर में। पहली कैटेगरी वो कौन सी आइटम है क्वेश्चंस की जो इन्वेस्टमेंट अप्रेजल की कैलकुलेशन में भी आती हैं और टैक्स की कैलकुलेशन में भी आती हैं। दूसरा, वो कौन सी आइटम्स हैं जो कि इन्वेस्टमेंट अप्रेजल की कैलकुलेशन में तो आती हैं, टैक्स की कैलकुलेशन में नहीं। तीसरा, वो कौन सी आइटम है जो कि इन्वेस्टमेंट अप्रेजल की कैलकुलेशन में नहीं आती, इधर आती है। समझ रहे हैं? कॉमन भी बतानी है, डिफरेंस भी बताना है। ठीक है, क्लियर? इस एक छोटी सी एक्सरसाइज, लेकिन इससे आपका कंसेप्ट क्लियर होगा, आपको पता कौन सी चीज़ किधर आती है। डन जी। सिर्फ एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, फॉर्मेट उसके नीचे बनाएं और डिस्पोजल अकाउंट से ही बना लीजिएगा, बाकी टैक्स की कैलकुलेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं है। वही एडलेस है, वही मल्टीप्लाई करके लाइबिलिटी कैलकुलेट करनी है, बाकी कुछ नहीं। सिर्फ अहम चीज़ क्या है, फॉर्मेट अलग कैलकुलेशन करनी है, जो मेरा स्टूडेंट होगा अलग कैलकुलेशन करेगा, जिसने उसके अंदर ही कैलकुलेशन कर ली ना तो उसके इन्वेस्टमेंट में मैं उसे अपना स्टूडेंट मानने से इनकार कर देना है, फिर अपने सवाल का वो खुद जिम्मेदार होगा। हाँ, फिर मैं जिम्मेदार नहीं हूँ। जो मेरा स्टूडेंट होगा वो हमेशा टैक्स की कैलकुलेशन कब करेगा, अलग करेगा। वरना अगर आपने मिक्स करके आ गया ना, सर आंसर नहीं है वो सॉल्व हो रहा, मैंने कहा ना मुझे भी समझ नहीं आ रही, वो मेरे से भी सॉल्व नहीं है, अलग अलग करेंगे, हर क्वेश्चन का जिम्मेदार मैं हूँ। ठीक है जी, कोई क्वेश्चन नहीं? चलिए आज का लेक्चर यहाँ पे ख़त्म करते हैं हम। अल्लाह हाफिज़।